हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर।
ये ना शाम का टाइम है, मैं झाड़ू कर रही हूँ देखिए। और आज भिंडी तोड़ने गए हैं सब घर के लोग, मेरे सासू माँ, मेरे देवरानी और मेरे देवर। हाँ ये तीनों ना भिंडी तोड़ने के लिए गए हैं। और मैं झाड़ू कर दे रही हूँ और अपने बेटे को मैं लेके खाना बनाऊँगी, क्योंकि मेरी देवरानी जो है वो भिंडी तोड़ने के लिए गई है। हमारा बाड़ी जो है, भिंडी का जो खेत है हमारे बाड़ी तरफ़ ही है, हमारे घर के पास ही है। तो मेरी देवरानी चली जाती है भिंडी तोड़ने के लिए, नहीं तो हम लोग घर से बाहर नहीं निकलते हैं। जहाँ पे हम लोग धान करते हैं ना, हम लोग उस खेत को देखे भी नहीं हैं। बस बाड़ी तरफ़ खेत है तो जो सब्ज़ी वब्जी उगाते हैं तो मेरी देवरानी है तोड़ने के चले जाते हैं। तो वो गई है तो मैं सब तरफ़ झाड़ू कर दे रही हूँ, साफ़ कर दूँगी। और मेरे बेटे को ना मेरे ससुर जी लेके गए हैं कि आप खाना बना लो, मैं उसको रख रहा हूँ, ऐसे बोले हैं। लेकिन आज ना खाना बनाने का भी मन नहीं कर रहा है, क्योंकि हमारे परिवार में आ, मेरे जो ससुर के चाचा लगते हैं रिश्ते में, वो थोड़े अस्वस्थ हैं, मतलब उनकी आखिरी साँसें चल रही हैं, कभी भी वो भगवान के पास जा सकते हैं, इसलिए खाना बनाने का ना बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। और तीन चार दिन से हो गया वो बहुत ही ज़्यादा उनकी हालत जो है गंभीर हो चुकी थी। तो तीन चार दिन से ही जब हम लोग गुरुवार का पूजा कर रहे थे ना, हाँ उसी दिन से ही ना उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। हम लोगों ने लक्ष्मी पूजा भी बहुत जल्दी जल्दी किया था, हाँ, इतना ज़्यादा वो सीरियस हो गए थे। तो तीन दिन हो गया ना और उनका तबीयत सुधार नहीं आ रहा था, उनका उम्र भी हो गया था ना, तो आज ना उनकी तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। और ये देखिए मेरे बेटे के लिए ना, मैं अपने बेटे के लिए पानी उबालती हूँ, क्योंकि लाइट नहीं है तो पानी को मैं इंडक्शन में उबालती हूँ, लेकिन लाइट नहीं है तो गैस में उबालती हूँ ये। और ये देखिए ये बतख को मैंने आपको दिखाया था ना, हाँ, बहुत सारे बच्चे थे इसके, लेकिन सारे ही मर चुके हैं। हाँ, पता नहीं कैसे मर चुके हैं, लेकिन बस एक ही तो बच्चा है, वो भी थोड़ा लंगड़ा के चल रहा है, कैसे चल रहा है एकदम उसका भी ठीक नहीं है। आ, मैं पूछी कैसे मर गए तो आ, मेरे देवर जी ने बताया कि बस एक मतलब मरा हुआ पड़ा था और बाकी तो नहीं थी, आ, तो शायद बिल्ली ले गई है। तो देखिए जीवन का कोई मतलब, ये सारे बच्चे देखिए, ये पहले वाला भी क्लिप दिखा रही हूँ आप लोगों को, ये सारे बच्चे थे, ये पहला वाला है, देखिए कितना सुंदर दिख रहे हैं। और अब नहीं है, बस एक ही तो चूजा बचा है, जो बतख का बच्चा है वो एक ही तो बचा है। तो जीवन का कोई ठीक ठिकाना ही नहीं है, आज है तो कल नहीं है। और ये जो चूजे थे तो वो तो अभी अपनी ज़िंदगी की शुरुआत कर रहे थे और वो भी चले गए हैं, बस एक ही बचा है। लेकिन जो हमारे घर में हैं, वो हमारे परिवार की जड़ हैं, सब हम उनके बच्चे उनकी शाखाएँ हैं। तो अभी उनकी तबीयत अस्वस्थ चल रही है तो हमारे घर में भी कुछ करने का मन नहीं लग रहा है। खाना तो बना लेते हैं, लेकिन खाने का मन नहीं करता है, क्योंकि उनकी तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है तो बार बार देखते जाते रहते हैं तो देख के आते हैं तो मन बहुत भारी भारी सा हो जाता है, कुछ करने का मन नहीं करता है। और पहले ना हमारे जब वो स्वस्थ थे ना तो रास्ते में आते जाते रहते थे, जो हमारा गली है उसमें बैठे रहते थे तो कितना अच्छा लगता था। और बाहरी तरफ़ भी आते थे, जो नल है वहाँ भी आते थे पानी वानी लेने के लिए तो अच्छा लगता था। बहुत ही सीधे शांत स्वभाव के थे तो उनका भी तबीयत अभी ठीक नहीं तो अच्छा नहीं लग रहा है। और ये देख मैं बाड़ी तरफ़ आई थी हाँ किसी ने बोला कि वो अभी नहीं रहे तो मैं अपनी सासू माँ को बताने के लिए आई थी क्योंकि वो वो बाड़ी में भिंडी तोड़ रही थी ना तो उनको बताने के लिए आई थी कि वो नहीं रहे। तो मेरी सासू माँ जो है वो जल्दी से उनके पास गई थी उनके आखिरी दर्शन के लिए। तो हमको मनुष्य जीवन ना एक ही बार मिला है और जितने भी हमको ज़िंदगी मिली है उसमें अच्छे से रहकर अपने जीवन को हमको जीना चाहिए। अपने के प्रति हमें प्यार और बड़ों के प्रति सम्मान, छोटों के प्रति प्यार, ऐसी भावना रखनी चाहिए। सबके साथ मिलजुल कर जीना चाहिए, क्योंकि छोटे सी ज़िंदगी में हम सबके साथ लड़ाई झगड़ा करते रहेंगे तो अपने जीवन को कैसे जी पाएँगे अच्छे ढंग से। तो जितना भी हमको जीवन मिला है उसको ना हमको अच्छे से सबके साथ मिलजुल के जीना चाहिए। किसी के प्रति ईर्ष्या भावना या द्वेष भावना जो नहीं रखना चाहिए। और जो हमारे बड़े थे घर में वो चले गए हैं तो हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। और सब घर में माहौल भी अभी ठीक नहीं है, क्योंकि वो हमारे परिवार के सबसे बड़े थे। अभी उनके जाने के बाद उनका जगह कोई नहीं ले पाएगा। वो बहुत ही शांत स्वभाव के थे, सीधे साधे से थे। तो भगवान उनकी atma ko santi pradan kre, उनको अपने चरणों में जगह दे, ऐसे भगवान से दुआ करते हैं हम। आज ना वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, लेकिन मैं बना दी हूँ। एक छोटा सा वीडियो है, तो आप भी उनकी atma की शांति के लिए भगवान से प्रार्थना कीजिएगा। और ये देखिए, ये उनकी तस्वीर है। मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ।